हेलो फ्रेंट्स आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत आज़ी वीडियों पढ़ने वाले हैं वह हमारे पास एक्जामपल है तो यहां पर है एक्जामपल की लिप से समझ रहे हैं तो आपक्स लिया जो की हमारे पास पूर आप सब्सक्राइब कर रहा होगा एंप यह पूंट ले लिया थे देकर स्थाति थे पिलस डेने की राइट हें डेरिबेटिव क्या हो रुप सब्सक्राइब टेक्स या उसक्त करेंगे वह है प्लंस मैनस एक अफ्ट को व्यहाँ से हम क्या इसको क्या लिख सकते हैंस हम संपलस माइन thu it was C THERE को आ भूं कोसी प्लस बन बाई हुच पहुच भेएड को है इसको मिन चीजिए ताहिए टारी टारी मिनें न missions जहुच एल डाऊ है मेंन्स हैं वाहरं एह प्लस बनावाई कुह एंड़ समृ में बनावाई क्या कुम में से moss चैन a plus b minus sin a minus b जो कि हमारे पास simple होता है 2 cos 2 cos a sin b इस formula के help से हमने इसको change किया है तो यहां से हमारे पास आगए limit h tan to 0 2 cos c plus 1 by 2 h sin 1 by 2 h upon h तो यहां से हम उसको क्या लख सकते है limit h tan to infinity cos c plus h y 2 1 by 2 h जिसको लिख सकते है और 2 को इसको नीचे लेगे तो 1 by 2 होगा है limit h tan to 0 sin 1 by 2 h upon 1 by 2 h अब यहां पर हमारे पास एक जोर limit होते है वो होते है limit theta tends to 0 sin theta upon cos sin theta upon theta ब्राबर 1 होता है तो इसकी help से हमने यहां पर इसकी value 1 put कर दिए तो यह और यह h tan to 0 होगा है तो इस cos c आ गया अब हमने left hand derivative निकाला f dash c minus 0 बराबर limit x tan to c minus f x minus f c x minus c limit h tan to 0 f c minus h minus f c minus h यानि हमने यहां पर क्या क्या है left hand derivative निकाल रहे हैं तो x को हम replace कर देते हैं c minus h से तो यहां से हो गया हमारे पास x को जब replace करेंगे c minus h से तो यह formula हमारे पास आ जाएगा limit h tan to 0 sen c minus h minus sen c और यह हो गया minus h limit h tan to 0 2 cos c minus 1 by 2h sen minus 1 by 2h इसको भी हमने simply इसी तरह से जो उपर तोड़ा था इस तरह से इसको तोड़ा है तो यह इसको मैंने किस तरह से तोड़ा है sen c minus h को मैंने क्या लेखा sen c minus 1 by 2h minus 1 by 2h और sen c minus 1 by 2h plus 1 by 2h इसकी help से हमने इसको जो sen यह हो गया sen a minus b और यह हो गया हमारे पास minus sen यह a minus b so a plus b इसकी help से हमने इसको simply 2 cos जोगे इसकी तरह से इसकी तरह से 2 cos c minus 1 by 2h sen minus 1 by 2h upon minus h इस h को मियान नीचे ले जाएंगे तो और यह हमने cos c minus 1 by 2h limit i say to npt sen minus 1 by 2h upon minus 1 by 2h फिर से यहां पर sen हमने यह फोर्मोरा लगा दिया है limit theta times to 0 sen minus theta upon minus theta ब्रावर बन होता है इसको फिरेंस प्रूब भी कर सकते हैं इसको प्रूब करने के लिए हम क्या करेंगे sen को हम open कर देंगे sen की जब extension करेंगे और उसके बाद हम limit apply करेंगे तो भी हमारे पास यह आ जाएगा अगर इसको हमें और ओपन ली दिश्व करना है तो इसको हम open करके हम सो कर सकते हैं तो यहां से हमारे पास यह हो गया हमारे पास cos c इसका left hand derivative भी हमारे पास cos c आ गया इसको हमारे पास का derivative भागया यहांनि fx का derivative जो होगा अगर एफ एक्स चैन एक्स है तो f-x क्या होगा cos x इस तरह इसे हम और भी function का derivative निकाल सकते हैं यह हमारे पास general भी होता है किसी function का derivative निकालने का थैंक्यू फ्रेंड्स